Hello champions, in today's session we are going to understand about the drift velocity. Drift velocity क्या होती है दोस्तों? अगर एक हमने conductor ले लिया है, इस सेशन को अच्छे से समझ लें, इसी में से किसी भी एग्जाम में आप प्रिपेयर कर रहे हैं, किसी भी एग्जाम के लिए आप प्रिपेयर कर रहे हैं, सारे क्वेश्चन इसी से आएंगे, it is my guarantee. And the second thing, lecture को लास्ट तक देखें, बीच में एक इंटरेस्टिंग फैक्ट बताऊंगा जिससे आप 120% सिलेक्शन ले सकते हैं। तो दोस्तों stay tuned till the end and try to understand the concept. तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। Drift velocity क्या होती है? Drift velocity होती है average of velocities of with which electron drift in the opposite direction of the electric field is called drift velocity. Sir क्या मतलब हुआ दोस्तों? अगर हमने एक conductor ले लिया, लेट से we have taken a conductor, और आपने यहाँ पे एक बैटरी लगा दी conductor में, conductor के पास फ्री इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो ऑब्वियस सी बात है इलेक्ट्रिक फील्ड इधर से इधर की तरफ होगी, इलेक्ट्रॉन इधर की तरफ ड्रिफ्ट होंगे। ड्रिफ्ट का मतलब जबरदस्ती घसीटे जाएंगे और ढेरों इलेक्ट्रॉन होंगे। उन सभी इलेक्ट्रॉन्स की जो वेलोसिटीज एक्वायर कर ली जाएंगी v1, v2, v3, dash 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 to vn, इन सभी वेलोसिटीज के एवरेज को हम लोग बोलते हैं Drift velocity. तो कंसेप्ट क्या कह रहा है देखो दोस्तों, अगर आपको पता है F is equal to होता है Q into E, electron के पास चार्ज होता है E, इसलिए E into E हो गया, और फोर्स होता है मास इंटू एक्सेलरेशन के बराबर। तो यहाँ से A की वैल्यू मित्रों कितनी आ गई, E E by M, तो एक्सेलरेशन आपका ये हो गया। वेलोसिटी क्या हो गई, v is equal to U plus A T, A की वैल्यू तो ये आपने पुट कर दी और टी वन हो गया यहाँ पे टाइम, तो T one is the time. Similarly दूसरे इलेक्ट्रॉन के लिए we to, तीसरे इलेक्ट्रॉन के लिए we three, चौथे के लिए v four till v n. तो सभी वेलोसिटी, सभी इलेक्ट्रॉन्स ने जो इंडिविजुअल वेलोसिटीज एक्वायर करी वो v one, v two, v three up to v n होगा। इन सभी वेलोसिटीज के एवरेज को हम लोग बोलते हैं वी एवरेज। क्या बोलते हैं दोस्तों? वी एवरेज बोलते हैं। और उन सभी के सम को v1, v2, v3 dash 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 up to vn upon में n, इन सभी के सम को हम लोग बोलते हैं वी एवरेज। और इसकी इक्वेशन होती है, आपने क्या किया यहाँ पे सभी का टाइम का एवरेज ले लिया। इस टाइम के एवरेज का, एवरेज का मतलब हो गया सभी टाइम को डिवाइड ऐड करके एन से डिवाइड कर दिया, क्योंकि एन टाइम है, मान लो पांच टाइम है तो पांच से डिवाइड करेंगे, एज सिंपल एज that. हाँ जी दोस्तों, तो ये हमारा हो गया, इन सभी के एवरेज को हमने यहाँ पे लिख दिया टाइम टी, और इस टो को बोलते हैं एवरेज रिलैक्सेशन टाइम, पहली बात। दूसरी बात, हमने एक्सेलरेशन जो यहाँ पे निकाला था वो लिख दिया। तो Drift velocity का इक्वेशन क्या हो गया, E E tau by M हो गया। This is the basic thing that you have to understand. Next दोस्तों हमारा है Ohm's law. Ohm's law भी हमें समझना पड़ेगा। Ohm's law आप सबको मालूम है कि अगर एक conductor है, conductor के number density capital N, number density का मतलब होता है number of electron, number number density is small n sorry, और total number of electrons per unit volume होता है। ध्यान समझेंगे, दोबारा समझेंगे what I am trying to explain. Number density is small n, number density is number of electrons per unit volume.
इस conductor की लेंथ जो दोस्तों हमने ले ली वो एल ले ली, area of cross section A ले लिया, तो इसका वॉल्यूम क्या हो गया, वॉल्यूम हो गया ए इंटू एल। लास्ट तक देखेंगे दोस्तों, इसी में से कोई भी क्वेश्चन किसी भी एग्जाम में, NEET, JEE MAINS, ADVANCED, इसी से ही बनेगा। तो इट इज माई गारंटी। कुछ न्यूमेरिकल्स भी हम लास्ट में डिस्कस करने वाले हैं, तो सारी चीजें आप समझें। और अगर आप लोगों को फ्री ऑनलाइन क्लासेस करनी है तो आप इस नंबर पे व्हाट्सएप कर सकते हैं, जो ये नंबर आपको दिया हुआ है। तो फ्री ऑनलाइन क्लासेस के लिए नीचे वाले नंबर पे जरूर व्हाट्सएप करें, केवल व्हाट्सएप करें, कॉल ना करें। यस, और I am trying to explain, हम लोग बात कर रहे हैं नंबर डेंसिटी। नंबर डेंसिटी होगा number of electrons per unit volume, number of electrons per unit volume. Volume दोस्तों क्या हो गया, area into length, area into length हो गया। तो हम capital total number of electrons को लिख सकते हैं एन ए एल। क्या लिख सकते हैं, एन ए एल, जो कि मैंने यहाँ पे लिखा है। टाइम क्या होता है दोस्तों, टाइम होता है लेंथ अपॉन वेलोसिटी। आपको पता है velocity is equal to length upon time, तो टाइम को ऊपर ले गए, वेलोसिटी को नीचे लाए, तो time is equal to length upon velocity हो गया। अगर लेंथ अपॉन वेलोसिटी हो गया तो हमने टाइम को ये लिख दिया, एज सिंपल एज दैट। हाँ जी सर, चलें आगे। चलिए, हमें पता है कि Q is equal to होता है एन ई। क्वांटाइजेशन के हिसाब से हम लोग अच्छे से जानते हैं कि Q बराबर किसके होता है, N into E। N की वैल्यू ये पुट कर दी, N A L N, जो भी आपने देखा ऊपर, A L N into E कर दिया। करंट क्या होता है दोस्तों, करंट होता है Q by T। Q की वैल्यू ये पुट कर दी A L N E V D और डिवाइड बाई L। L जो होता है दोस्तों कहां से आया वो चीज आप समझ लीजिए। देखो I is equal to होता है Q by T। Q किसके बराबर है, Q हमारा है sir N A L, yes हमारा किसके बराबर, स्मॉल एन है, sorry small N L E, yes, upon में टाइम क्या है, L अपॉन वी डी। तो L से L हो गया छमछम, ये ऊपर चला गया, तो I is equal to N E A V D एक स्टैंडर्ड रिजल्ट होता है जो आप लोग जानते होंगे। तो बेसिक सी सिनेरियो आपको समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट हमारा बेसिक Ohm's law है। हम सबको पता है V is equal to क्या होता है, I R होता है, और R किसके बराबर होता है, R होता है रो एल बाई ए के बराबर। वही सारी चीजें लिखी हूँ, V is equal to I R, यहाँ पे रो एल बाई ए लिख दिया है। अच्छा, टो जो होता है ये भी ध्यान रखेंगे, फॉर्मूला है, सीधे ध्यान रखेंगे इस फॉर्मूला को, ज्यादा जरूरत नहीं है। N E upon N E square two, इसके ऊपर क्वेश्चन अभी हम करेंगे तो आपको क्लियरिटी आएगी। R is equal to rho होता है। रेजिस्टिविटी क्या होता है, रेजिस्टिविटी मटेरियल प्रॉपर्टी होती है जो कि टेम्परेचर पे डिपेंड करती है और मटेरियल पे डिपेंड करती है। बेसिक सी बात मैंने आपको बताई है यहाँ पर। दोस्तों अगला क्वेश्चन हमारे स्क्रीन पे है, आप देख सकते हैं, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। इसको समझाने के लिए मैं आपको बढ़िया तरीके से बताऊंगा। देखिए दोस्तों क्वेश्चन क्या कह रहा है आपका, the dimension of the conductor on the specific resistance O. Specific resistance conductivity को भी बोलते हैं, तो डोंट कंफ्यूज। रो को हम रेजिस्टेंस भी बोल देते हैं, सॉरी रेजिस्टिविटी भी बोल देते हैं और स्पेसिफिक रेजिस्टेंस बोल देते हैं। Find the resistance of the conductor across A B. A B क्या होता है, ए बी, ए से बी की तरफ, ए ऊपर, ए से बी की तरफ मतलब नीचे। अब देखो इसके लिए दोस्तों जो एरिया होगा, ध्यान से समझो, ए, ये मैंने अलग अलग कंडीशन, इसी क्वेश्चन से बहुत सारी चीजें आपको क्लियर कराना चाहता हूँ।
ए बी के लिए बात करते हैं तो एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन ये वाला ऊपर वाली प्लेट और नीचे वाली प्लेट होगी। यस, ध्यान से समझेंगे तो आपको समझ में आएगा। तो what I am trying to explain कि resistance पूछा है, resistance equal to rho L by A. Length क्या हो जाएगी, लेंथ हो जाएगी ये गहराई, ध्यान समझिए। तो लेंथ हो गई गहराई, तो हमारा resistance अक्रॉस ए बी क्या हो जाएगा, देखो एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन ये वाला जिसको मैं ये डार्क कर रहा हूँ, ध्यान से समझेंगे कि ए से बी की तरफ जाएंगे तो एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन आपका हो जाएगा ए बी के लिए ये ऊपर वाला। तो इसकी जो ये वाली साइड, ये वाली साइड है इसकी वैल्यू कितनी है, ये आपको ए दी हुई है, ये वाली साइड कितनी है, ये बी है, और गहराई कितनी है, सी है। तो आप समझ पाएंगे R is equal to rho L by A से। दोस्तों अगर हम R is equal to rho L by A लिखेंगे तो रो हमारे पास रो है, एल कितना है, L is the length, length क्या हो जाएगी यहाँ पे, लेंथ आपकी सी हो जाएगी ए बी के क्रॉस, और एरिया क्या हो जाएगा ए बी। तो आपको मुझे लगता है समझ में आ गया होगा। सेम दोस्तों पूछ-, दूसरा पूछ रहा है सी डी के लिए। अगर आप बात करेंगे आर सी डी के लिए, लेट से आर सी डी की बात कर रहा है क्वेश्चन दोस्तों, आर सी डी, सी कहाँ पे है, ये रहा, और डी उधर की तरफ है, तो एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन ये वाला हो जाएगा। ध्यान समझेंगे तो एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन हो जाएगा ए इंटू सी, और लेंथ क्या हो जाएगी, लेंथ हो जाएगी बी। तो यहाँ पे लिखेंगे रो लेंथ हमारी बी अपॉन में एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन क्या हो जाएगा, A into C, as simple as that. ये देखो दोनों चीजें लिखेंगे, सेम आपका ई एफ भी निकल जाएगा। तो ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, ध्यान समझेंगे, एग्जाम में डायरेक्टली पूछ सकता है। जिस बच्चे को भी ऑनलाइन फ्री क्लास लेनी हो फिजिक्स की, वो इस नंबर पे व्हाट्सएप कर सकता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन है one end of the aluminium wire whose diameter, aluminium wire है जिसका डायमीटर आपको गिवन है, welded with the one end of the copper wire, मतलब एक एल्यूमिनियम को वायर को एक कॉपर के वायर से वेल्ड कर दिया गया, मतलब जोड़ दिया गया। डायरेक्टली कहने का मतलब ये है। अ, यहाँ पे ये एल्यूमिनियम वायर है जिसका डायमीटर 2.5 है, मतलब रेडियस 2.5 डिवाइड बाय 2 हो जाएगा। यस, अ, और इसका क्या है डायमीटर 2 एम एम है। आपको पता है एरिया क्या होता है सर, पाई आर स्क्वायर होता है, या फिर आप लिख सकते हैं पाई डी बाई टू का होल स्क्वायर। इसको आप लिखेंगे क्या दोस्तों, pi D square upon four. हम डायमीटर के टर्म्स में ही फॉर्मूला सीधे निकाल दे रहे हैं। सर एरिया की जरूरत क्या है, क्योंकि दोस्तों हमसे करंट डेंसिटी पूछी गई है, और करंट डेंसिटी हम जैसा कि जानते हैं करंट अपॉन में एरिया होता है। करंट कैसे हम लोगों को गिवन है, that is 6.25। Yes, current given है हमारा 6.25। हम एल्यूमिनियम के लिए पहले बात कर रहे हैं तो पाई डी स्क्वायर। अच्छा ये 10 की पावर माइनस सिक्स कहाँ से आया, बहुत बच्चे कंफ्यूज होंगे इसलिए मैं क्लियर कर दूं दोस्तों। 2.5 मिलीमीटर में गिवन है, अगर मिलीमीटर को आप सेंट, अ, मीटर में कन्वर्ट करेंगे तो 10 की पावर माइनस थ्री हो जाएगा, और स्क्वायर करेंगे तो 10 की पावर माइनस सिक्स हो जाएगा। इसीलिए 10 की पावर माइनस सिक्स यहाँ भी है, 10 की पावर माइनस सिक्स यहाँ भी है। दोनों को हमने सॉल्व किया तो हमारा एल्यूमिनियम का आ गया 127 और कॉपर का आ गया 200। कैलकुलेशन मैंने आपके लिए पहले ही करके रखी है क्योंकि टाइम हमारा लिमिटेड है और उसी टाइम में आपको बहुत सारी चीजें मुझे सिखानी है। जी हाँ दोस्तों, नेक्स्ट हमारा क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा ये current of 5 ampere is passing through the metallic wire of cross section area. Wire का क्रॉस सेक्शन एरिया आपको कितना गिवन है, एरिया गिवन है फोर इंटू टेन की power minus six metre square. Yes, drift velocity of the electron आपसे पूछ रहा है। सर हमें पता है, अभी आपने बताया था कि Drift velocity का फॉर्मूला होता है I is equal to N E A V D. बिल्कुल, एन हमारे पास कितना है, नंबर डेंसिटी ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कितना है, ये गिवन है फाइव इंटू टेन की पावर ट्वेंटी सिक्स दिया है। देखो density of electrons per unit volume small N, पहले ही हम डिस्कस कर चुके हैं। वैल्यू पुट करेंगे, एन हमारे पास है, इलेक्ट्रॉन के पास चार्ज है, हमारे पास एरिया है और इवन if current है, तो हमारे पास सब कुछ है, क्या नहीं है, वीडी नहीं है। तो sir VD is equal to क्या हो जाएगा, I upon N E A हो जाएगा मेरे लाल। तो वीडी की वैल्यू हमारी यहाँ से निकल गई। I hope आपको सारी बातें क्लियरली समझ में आ रही होंगी। बेसिक सी चीजें हैं और बेसिक तरीके से आपको समझना है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, the diameter of the copper wire इस एक, एक मैं आपको पहले बोल रहा था कि जो बच्चे यहाँ तक देख रहे हैं उनको मैं एक बेसिक सी बात बताता हूँ सिलेक्शन के लिए। सिलेक्शन अगर किसी भी एग्जाम में लेना है आपको तो एक ही चीज फॉलो करनी है, किसी भी टीचर के ऑ में नहीं रहना है। You are not going to become in awe of any teacher. मतलब सर वो टीचर ग्रेट है ऐसा कुछ नहीं, आपको चाहे मैं हूं चाहे दुनिया का कोई भी टीचर हो, आपको उनसे चीजें पढ़ के just you have to carry the things, उनको उनसे समझना है चीजें और उसको अप्लाई करना है। किसी का फैन बॉय बन के आपका ही नुकसान है, नथिंग एल्स। चलिए, इसमें मेरा भी खैर नुकसान ही है कि आप फैन नहीं किसी के। The point is fan boy से बच्चे, वही बच्चे, आपको एक ही जनरल अप्रोच बता देता हूं मैं, वही बच्चे किसी के फैन बनते हैं जो आप कभी भी रियलाइज करना, क्लास में जो टॉपर होगा आपके कहीं भी कोचिंग वगैरह में पढ़ रहे होंगे तो वहाँ पे वही बच्चा किसी का फैन बॉय नहीं है जिसका, जिसको, जिसका मतलब जो अच्छे पढ़ने में अच्छा नहीं होगा। रीजन बीइंग वो अपनी एनर्जीज अलग जगह लगा रहा है। मेरा पॉइंट यहाँ पे ये है, मैं नेगेटिविटी नहीं कहना चाहता हूँ, बट बच्चा अपनी एनर्जीज को अलग जगह लगाएगा तो पढ़ाई उसकी ऑब्वियसली डिस्टर्ब होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है, the diameter of the copper wire is 2 mm. Diameter of the copper wire is 2 mm. If the steady current is this much, is caused by this meter cube of electrons. ये देखो पर मीटर क्यूब, ध्यान रखना दोस्तों, यूनिट से भी चीजों को पकड़ना चाहिए। पर मीटर क्यूब, जैसे number of electrons, number of electrons per volume, तो नंबर ऑफ नंबर का तो कोई यूनिट होता नहीं है, वॉल्यूम की यूनिट क्या होती है, मीटर क्यूब। तो पर मीटर क्यूब दिया होगा मतलब बाय डिफॉल्ट स्मॉल एन दिया है। चलिए ग्रेट, स्मॉल एन दिया है, आपको डायमीटर दिया है, तो सर एरिया हम निकाल लेंगे, हमने अभी देखा। यस, हमसे पूछा क्या है, Drift velocity पूछा है। यस, सिंपल सी बात है।
देखो दोस्तों, अभी हमने इस तरीके से भी कर सकते हैं। वैसे मैं आपको बता देता हूँ, देखो I is equal to होता है N E A V D. बच्चे लोग बोलेंगे ये फॉर्मूला कहाँ से आ गया, मैं बता देता हूँ। आई अपॉन ए लिख दो आप, ध्यान से देखिए दोस्तों, आई अपॉन ए क्या होता है, एन ई वी डी, और आई अपॉन ए को हम जे बोलते हैं, करंट डेंसिटी। तो अगर आपको वी डी की वैल्यू निकालनी है तो वी डी क्या हो जाएगा, ध्यान से देखिए बहुत ही सिंपल है, जे अपॉन एन ई हो जाएगा। ये फॉर्मूला आपने देखा भी होगा, जे अपॉन एन ई। और करंट डेंसिटी क्या होता है, करंट डेंसिटी होता है आई अपॉन ए। तो आपको पहले जे निकाल देना है, आई अपॉन ए। आई आपको गिवन है area pi D square by four से निकाला तो आपका जे आ गया, और V D is equal to J upon N E, J upon N E अभी हमने डिस्कस किया, जे और एन ई की वैल्यू पुट करी और हमारा Drift velocity निकल गया। I hope आपको ये चीजें समझ में आ गई होंगी। तो सॉरी, यस, हाँ जी दोस्तों, तो ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गया। ये नेक्स्ट क्वेश्चन भी हम देख लेते हैं। A given piece of wire of length L, cross section area A, resistance R is stretched uniformly through the wire 2L। देखो दोस्तों, हमेशा किसी भी वायर को जब स्ट्रेच किया जाता है तो बहुत सारी चीजें मैं डिस्कस करूंगा। जो बच्चे ऑनलाइन क्लास में इंटरेस्टेड हो उनकी फ्री ऑनलाइन क्लासेस चलेंगी, फिर इसकी इस नंबर पे आप व्हाट्सएप कर सकते हैं। चलिए दोस्तों, स्ट्रेच करेंगे। यस, अगर हम टी सी एच स्ट्रेच करेंगे तो क्या होता है सर, वॉल्यूम सेम रहता है, इनिशियल वॉल्यूम और फाइनल वॉल्यूम सेम होता है। वॉल्यूम होता है एरिया इंटू लेंथ, इधर भी वॉल्यूम हो गया area A dash into L dash. Yes, दोनों तरफ वॉल्यूम सेम है। पहले हमने, आ, पहले हमें हमारे पास लेंथ, ध्यान से समझिए, लेंथ एल था और एरिया ए थी, तो हमने सर ए इंटू एल लिख दिया। बाद में लेंथ हो गई टू एल, ए डैश अपने को बतानी है, कोई दिक्कत नहीं है। तो एल से एल हो गया छमछम, ए डैश की वैल्यू कितनी आ गई, A by two. A dash की वैल्यू कितनी आ गई मित्रों, A dash by two. We have got the value of A dash as well as L dash. L dash कितना है, टू एल। अब क्वेश्चन क्या कह रहा है, क्वेश्चन कह रहा है कि आप बताओ नया resistance क्या है। ये बेसिक सा कहानी आपको समझना बहुत जरूरी है दोस्तों, स्नैप ले सकते हैं जिसको ये समझ नहीं है। देखो आपको पता है resistance R is equal to rho L by A होता है, और बाद में resistance are dash हो गया तो resistance क्या हो गया, rho two L by A dash, two L by A dash. A dash की वैल्यू मैं ऑलरेडी बता चुका हूं कितना होगा, ए बाई टू होगा। यस, तो हमने दोनों आर डैश और आर को डिवाइड किया, आर डैश बाई are को डिवाइड किया तो आ गया फोर, क्योंकि दोस्तों ये जो टू है ये ऊपर चला जाएगा, ध्यान से समझिए, तो हो जाएगा four rho L by A हो जाएगा। आप मेरी बात समझ पा रहे होंगे। तो टू ऊपर चला जाएगा तो four rho L by A हो जाएगा। आर डैश बाई are करेंगे तो हो जाएगा four rho L by A को रो एल बाई ए से डिवाइड करेंगे, ये किससे कैंसिल हो जाएगा, R dash by R four आ जाएगा। आर की वैल्यू हमें गिवन है, कितना है, आर की वैल्यू are he given है, तो हो जाएगा फोर are हो जाएगा। That will be your answer. तो I hope आपको यहाँ तक सारी बातें क्लियरली समझ में आ गई होंगी। और ऑनलाइन फ्री क्लासेस के लिए आप इस नंबर पे व्हाट्सएप कर सकते हैं, अपने दोस्तों को वीडियो शेयर कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, और हम ऐसे ही हर टॉपिक वाइज, टॉपिक के बाद न्यूमेरिकल करते रहेंगे। Thank you so much.